Language of interview is a frequently asked question by candidates. जो भी कैंडिडेट CAPF AC 2023 में अपीयर हो रहे हैं तो उनके मन में ये डाउट्स होता है कि लैंग्वेज हम क्या रखें Interview का। देखो, माय ओन एक्सपीरियंस कि I am more comfortable in Hindi because Hindi में हम बचपन से ये पढ़ते आ रहे हैं चीजों को, ठीक है। राइटिंग है तो ऑब्वियसली है, राइटिंग स्किल्स में मैं इंग्लिश में ज्यादा कंफर्टेबल करता हूँ, लेकिन जहाँ स्पीकिंग की चॉइस है तो by choice I prefer Hindi. लेकिन चेस्ट हिंदी नहीं, आपको संस्कृताइज्ड हिंदी नहीं बोलना है। लेकिन यदि आप इंग्लिश में कंफर्टेबल हो तो आप इंग्लिश में करो। इनफैक्ट जैसे मैं यूपीएससी की बात करूँ तो इनफैक्ट जब मैं असिस्टेंट कमांडेंट में था तो मैंने इंग्लिश में ही Interview दिया था। अ, अभी भी बहुत जगह जैसे, अ, कभी मौका मिलता है तो जनरली जैसे सिचुएशंस के अनुसार प्रिफर ये करना चाहिए आपको। अब जो आपका असिस्टेंट कमांडेंट CAPF का जो Interview है, पर्सनालिटी टेस्ट है, उसमें लैंग्वेज की चॉइस आपसे नहीं मांगी जाती है। एक चीज ध्यान रखो, जब लैंग्वेज की चॉइस नहीं मांगी जाती है तो बाय डिफॉल्ट जो है वो इंग्लिश एक तरह से है। अब बाय डिफॉल्ट का मतलब ये है एक तरह से, देखो कि जो भी आपके यूपीएससी में जो Interview पैनल में है तो वो हर कोई वो इंग्लिश इतने जानते हैं, वही वहां, अ, उस बोर्ड में होते हैं। अब आपके पास जब चॉइस है तो चॉइस दो है, या इंग्लिश और हिंदी। सेम लाइक पेपर में आपके इंडिया में जो आपके एट्थ शेड्यूल हैं उसमें 22 लैंग्वेजेस हैं, लेकिन अब जस्ट इमेजिन करो कि आपके जो Question Paper होते हैं उसको 22 लैंग्वेजेस में दिया जाए इन एडिशन टू इंग्लिश, तो टोटल 23 लैंग्वेज हो जाएगा। अब समझ सकते हो ना कि Question Paper जो होगा वो कॉम्प्लेक्स होगा, या उसके लिए फिर ये किया जा सकता है कि जो डिफरेंट, अ, कैंडिडेट्स हैं तो उनसे चॉइस मांगा जाए। अब मान के चलो उसमें रीजन वाइज फिर चेंज करना पड़ेगा। यदि कोई कर्नाटक के हैं कन्नड़ लेना चाहते हैं, तमिलनाडु के हैं तमिल लेना चाहते हैं, केरल के हैं मलयालम लेना चाहते हैं, या कोई संस्कृत में चाहते हैं, कोई बंगाली में चाहते हैं, तो वो बहुत डिफिकल्ट होता है। तो इधर आपके पास लैंग्वेज में हिंदी और इंग्लिश। अब जो Hindi Medium वाले हैं, हिंदी बेल्ट वाले हैं, उनके पास प्रेफरेंस है। अब जस्ट इमेजिन करो कि एक साउथ इंडिया के ऐसे पर्सन जो न तो इंग्लिश में कंफर्टेबल हैं और न हिंदी में, तो उनके लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग हो जाता है। आपके पास जो Hindi Medium वाले हो, हिंदी बेल्ट से हो, तो बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो राइटिंग तो इंग्लिश में करते हैं लेकिन बोलना जो है वो हिंदी में प्रीफर करते हैं। माय ओन एक्सपीरियंसेस सेम, ठीक है। अ, लेकिन मैं आपको कह रहा हूँ कि, अ, मैंने, अ, चूंकि मैं पे, सारे पेपर्स जो है वो इंग्लिश में लिखता हूँ और मैंने जो अपना असिस्टेंट कमांडेंट का Interview दिया था वो इंग्लिश में दिया था, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, एक चीज ध्यान रखो, सिंस आपका जो पेपर टू है उसमें कुछ कंपोनेंट जो है वो ओनली इंग्लिश में पूछे जाते हैं। 120 मार्क्स के जो क्वेश्चंस हैं, जो report writing, argument writing, precis writing, reading comprehension और ग्रामर वाला कंपोनेंट, वो ओनली इंग्लिश में है। अब यदि ओनली इंग्लिश में है तो आप ये नहीं कह सकते हो कि हम इंग्लिश नहीं जानते हैं। लॉट ऑफ कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने हिंदी में भी करके अच्छा किया। और रिसेंट में मैं बेस्ट एग्जांपल आप लोग को देता हूं Kahna Joshi. Kahna Joshi ने लिखा भी, अ, जो कंपोनेंट हिंदी में था उसको उन्होंने हिंदी में लिखा, और जो कंपोनेंट आपका इंग्लिश में था ऑब्वियसली उसमें से इंग्लिश में लिखना, अ, था, तो उनका देखो सिक्सटींथ रैंक आया। Hindi Medium में उन्होंने Interview दिया, आप उनके मॉक Interview भी देख सकते हो। और बहुत सारे अभी जैसे हर्ष सिंह भदौरिया, उन्होंने 21 में भी, अ, Interview दिया, 22 में भी Interview दिया। अब देखो 21 के Interview में उनको बहुत कम मार्क्स मिला। मैंने 21 के टाइम में भी उनको गाइड किया, 22 के टाइम में भी। 21 वाले में उन्होंने क्या किया कि इंग्लिश उनकी उतनी अच्छी नहीं है, स्टिल उन्होंने जबरदस्ती एक तरह से, मैंने बोला था कि देखो डियर, इफ गिवन चॉइसेस यदि कंपेल वो नहीं करते हैं तो you should speak in Hindi, आपको हिंदी में बोलना चाहिए। उन्होंने क्या किया, जबरदस्ती जो है वो इंग्लिश में बोलने की कोशिश की। उसका परिणाम क्या हुआ, उनके मार्क्स बहुत कम आए, यानी कि, अ, 75 शायद था, तो उस कारण से उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया। फिर 22 में मैंने बोला देखो डियर, ये चीज मैं आपको पहले से ही कह रहा हूं, मैं आपको पहले से समझा रहा हूं कि आप जो कम्युनिकेट करते हो तो वहां आपका कम्युनिकेशन स्किल्स सिर्फ नहीं चेक किया जाता कि आप किस ढंग से बोल रहे हो, आप जो मैसेज कन्वे कर रहे हो वो भी मायने रखता है, जो आपके, अ, कंफर्टेब, कंफर्ट जोन है वो भी मायने रखता है। किसी चीज को हम मेयर रिप्लाई नहीं करना है, वो रिप्लाई करने में जो है, अ, ये एक कॉन्फिडेंस दिखना चाहिए, एक कॉन्फिडेंस झलकना चाहिए। तो हम जिसमें कंफर्टेबल फील करते हैं उसी में ये बोलने, अब जस्ट इमेजिन करो कि किसी को अब हमें बोल दिया जाए कि बंगाली में बोलना है, सपोज करो, अब कुछ शब्द को हमें ध्यान रखना पड़ेगा, लेकिन आपको लगता है कि वो कंफर्टेबल आप हो पाओगे? नहीं। इनफैक्ट देखोगे कि जो बहुत सारे पीपल हैं वो अपने अपने लैंग्वेज में, अपने अपने जो एरिया के लैंग्वेज है उसमें कंफर्टेबल फील करते हैं। अब जैसे जब आप ट्रेनिंग में जाओगे तो मेजोरिटी ऑफ ट्रूप्स जो हैं, जो ग्राउंड ट्रूप्स हैं, कांस्टेबल लेवल के, अ, जो बंदे हैं, वो आपको Hindi Medium वाले आएंगे, हिंदी बेल्ट वाले आएंगे। अब उसमें से क्या होता है ना कि जब आप एज असिस्टेंट कमांडेंट बनते हो, तो जो सपोज साउथ इंडिया से ही हो कोई या और कहीं से हो, तो आपको हिंदी सीखना पड़ता है। तो मैं देखता था अपने बैच में, तो in fact I already discussed this thing कि one one of my roommate was from Tamil Nadu and another was from Manipur. तो जो मणिपुर वाले हैं वो ऑब्वियसली दिल्ली में रह चुके हैं, तो ऐसा नहीं है दोनों हिंदी जानते थे, लेकिन वो कंफर्ट उनके पास नहीं था। तो आई वाज फॉर्चुनेट कि मैं उन दोनों से कम्युनिकेट करता था। अब वहाँ जो और ऑफिसर्स होते थे तो एक तरह से मैं सबके बीच लिंक का काम करता था। ऐसा नहीं है कि उनको हिंदी नहीं आता था, आता था, लेकिन जो कंफर्टेबल है वो उस चीज को नहीं फील कर रहे हैं, तो उनके लिए इंग्लिश में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जब आपके पास चॉइसेस होते हैं तभी तो हमारे पास डाउट होते हैं। जस्ट इमेजिन करो कि यदि ये कंपलसरी होता कि नहीं, आप एट एनी कॉस्ट आपको इंग्लिश में बोलना है, तो आपके पास कोई विकल्प नहीं है, आप इंग्लिश में ही करते, आप इंग्लिश के लिए ट्राई करते, जितना हो सकता है उसको करते। लेकिन उस सिचुएशन में क्या है कि ओनली इंग्लिश है, तो जिनका इंग्लिश में कंफर्ट बेटर है तो उनका तो लिटिल एडवांटेज होगा। लेकिन यदि आप ऐसे देखो तो जो Hindi Medium से हैं, हिंदी वाले हैं, इनफैक्ट बहुत सारे जो सो कॉल्ड पर्सन्स जिनके इंग्लिश बहुत अच्छे थे, उनके भी मार्क्स बहुत बार कम आए हैं। तो ये कोई जरूरी नहीं है, ये कोई मायने नहीं रखता है कि आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है, आपकी अंग्रेजी बहुत अच्छी है तभी आप कर पाओगे। चॉइस अपना देखो कि हम किसमें कंफर्टेबल फील करते हैं। अब ये कब आएगा, आप जो मॉक देते हो, मॉक Interview, तो जिनके पास, जैसे जिनके पास डाउट नहीं है कि भाई मुझे इंग्लिश में ही देना है, तो उनके लिए तो कोई चॉइस ही नहीं है, आप अपना सेलेक्ट करो एक ही को और उसको। लेकिन जिनको लगता है कि हम किसमें कंफर्टेबल हैं, उस कंफर्ट के अनुसार दो। बहुत सारे हमने देखा है कैंडिडेट्स अनफॉर्चुनेटली वो सेलेक्ट नहीं हो पाए, क्यों? क्योंकि उनका रिटर्न में कम स्कोर था। लेकिन मैंने उनको बोला कि ठीक है, आप हिंदी में कंफर्टेबल फील कर रहे हो, हिंदी में दो, और उनके हंड्रेड प्लस आए हैं। ये चीज एक मिथ है, ये हमेशा मैं मार्क्स के आधार पे कहता हूं, मैं अपने सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के आधार पे और जिन कैंडिडेट्स को मैं पर्सनल रूप से गाइड किया हूं उनके ऑब्जर्वेशन, उनके मार्क्स, सारे चीजों को देखने के बाद कि लैंग्वेज barrier नहीं है, लैंग्वेज एक इनेबलर है। इस चीज को ध्यान रखो कि ये कभी मत सोचो कि हम हिंदी में, ये जो मिथ है, हाँ अब एग्रीगेट देखो क्यों हो रहा है प्रॉब्लम। जैसे आप सिविल सर्विसेज में भी देखो कि हिंदी माध्यम से जो है सिलेक्टेड कैंडिडेट्स कम हो रहे हैं, जो लैंग्वेज लिखने का है वो मेजोरिटी प्रीफर कर रहे हैं अभी इंग्लिश वाला। इनफैक्ट मैंने आपको खुद बोला, मैं जितने भी वीडियोज बनाता हूं तो मोस्टली क्या है, मैं आपको आपसे बात करता हूं तो हिंदी में करता हूं, लेकिन मैं खुद जब लिखता हूं, जब मैं राइटिंग करता हूं तो वो मैं इंग्लिश में करता हूं। तो जो एक्चुअल में कैंडिडेट्स वहां जा रहे हैं तो उन्होंने इंग्लिश मीडियम में लिखा अपना पेपर जो है और उसके बाद वो सेलेक्ट हुए। तो ये ध्यान रखो कि ये मानो कि ये यस दिस इज ट्रू कि इंग्लिश मीडियम वाले में कैंडिडेट्स ज्यादा होते हैं, लेकिन ये कभी मत मानो कि हमारा हिंदी अ, अ, है मीडियम तो हम सेलेक्ट नहीं होंगे। Paper 1 में कोई फर्क नहीं पड़ रहा आपका। पेपर 2 में भी आपके पास एक कंपोनेंट है जो 80 मार्क्स का, उसको आप अपने हिंदी में लिख सकते हो और बाकी जो कंपोनेंट्स है वो आप इंग्लिश में करना है। तो जो लैंग्वेज का चॉइस है अपने को देख लो अपने कंफर्ट के अनुसार। यदि आपको लगता है कि यस मैं हिंदी में कंफर्टेबल हूं तो हिंदी में दो, इंग्लिश में कंफर्टेबल हो तो इंग्लिश में दो, ठीक है। एन नंबर ऑफ कैंडिडेट्स के जो मॉक हैं वो आपके अपलोडेड हैं, वो प्रोवाइड किए हुए हैं। ये एक चीज ध्यान रखना, लेकिन जो भी Hindi Medium से, इंग्लिश वाले के लिए तो कोई टेंशन नहीं है, हिंदी में जब भी हो मेंटली आपको इंग्लिश के लिए भी अलर्ट रहना है। ए लॉट ऑफ टाइम होता है ऐसा कि कभी-कभी जैसे आप बोलते हो, आपसे पूछा जाता है, या कभी-कभी बोलते हैं कि whatever language you are comfortable you should appear in that और रिप्लाई इन दैट, कि आप जिस भी लैंग्वेज में कंफर्टेबल हो उसमें करो। लेकिन आ, बहुत कैंडिडेट्स के साथ ऐसा होता है कि वो बोलते हैं नहीं इंग्लिश में हमें ये सुनना। समटाइम ये होता है ना, जैसे for example arm forces background से जो पर्सन है या उस लेवल के हैं, जैसे जिन्होंने इंग्लिश को ज़्यादा प्रीफर किया, जैसे अब जो चेयरपर्सन है, चेयरमैन है बोर्ड के, वो इंग्लिश को यदि ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं तो समटाइम ये बोलते हैं कि reply in English but we will not deduct marks for language efficiency और प्रोफिशिएंसी। तो वैसे केस में आपको इंग्लिश में रेडी रहना है, ठीक है। तो हम इतना मिनिमम मैच्योरिटी हमें रखना है। कहीं भी फॉर एग्जांपल लो, आप सपोज यूएन पीस कीपिंग फोर्स में चले जाते हो तो आप वहां हिंदी नहीं बोलोगे ना, मिनिमम इंग्लिश आपको जानना चाहिए। या आप कहीं साउथ इंडिया में जाते हो, कहीं इलेक्शन में, ड्यूटी में या कुछ और चीज़ों में, तो आपको मिनिमम उतने इंग्लिश जानना चाहिए, उतने इंग्लिश आपको होना चाहिए कि आप एटलीस्ट कम्युनिकेट कर पाओ, कन्वे कर पाओ। तो ये आपका आएगा जब आप मॉक Interview दोगे, जब आप मॉक Interview में अपियर होगे, जब चीज़ों को आप बार बार करोगे, प्रैक्टिस करोगे, देखोगे। हमेशा ध्यान रखो कि हमें वर्स्ट केस के लिए तैयार रहना। जैसे आप ट्रेनिंग सेंटर में आपको ट्रेंड किया जाता है, रियल सिचुएशन क्या सेम आएगा? नहीं। रियल सिचुएशन जो ट्रेनिंग ग्राउंड में होता है, जो आपका ट्रेनिंग सेंटर में होता है, वही नहीं होता है। आपको रेडी रहना होता है, आपको रेडी होना होता है कि यस कैसा भी सिचुएशन आए, कैसी भी कठिन परिस्थितियां आए, हमें उसे हैंडल करने के लिए। एक कमांडर का तो यही है ना कि हम कुछ ऐसे सिचुएशंस हैं जिनको हैंडल कर सकें, जिनको कर सकें, जिनसे मीन्स एक प्रॉब्लम वो है तो हम उससे बाहर निकल पाए। तो कभी-कभी आपके मेंटल फैकल्टी को चेक करने के लिए, मेंटल अलर्टनेस को चेक करने के लिए, मेंटल कैपेबिलिटी को चेक करने के लिए समटाइम ऐसा होता है कि आपको एक तरह से वो कंपेल करते हैं कि आपको इंग्लिश में बोलना है, आप फिर उसके बाद उसको कैसे लेते हो ये मायने रखता है। कुछ भी questions, query, doubts related to आपके पर्सनालिटी टेस्ट, Interview यानी कि और असिस्टेंट कमांडेंट से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चंस, क्यूरी, डाउट्स है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, और या फिर इस व्हाट्सएप नंबर eight five two seven one four six four nine eight या टेलीग्राम नंबर seven four zero four nine zero nine six six nine पे मैसेज कर सकते हो। Okay, thank you.